नमस्कार, पड़ताल दुनिया भर की में आपका स्वागत है। आज अपने कार्यक्रम में हम आपके साथ बात करेंगे भारत के दो अहम पड़ोसी देशों के बारे में, Pakistan और Sri Lanka. दोनों गहरे संकट में फंसे हुए हैं। इस संकट के पीछे की कहानी क्या है, कहां से लगाम कसी जा रही है दोनों देशों की, क्यों ये संकट में फंसे हैं? क्योंकि जिस तरह से Pakistan में इमरान खान रातों रात सत्ता से बाहर हुए, मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा, सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही है और इसी बीच उन्होंने ऐलान किया कि वह प्रदर्शन करेंगे देशद्रोहियों के खिलाफ। और इमरान खान पूरा का पूरा मामला बता रहे हैं कि उनको सत्ता से बाहर करने में अमेरिका का एक बहुत अहम रोल है। वहीं दूसरी तरफ Sri Lanka, जो गहरे राजनीतिक संकट में, आर्थिक संकट में है, मानवीय त्रासदी की तरफ बढ़ रहा है Sri Lanka. वहां पर पूरी की पूरी जो कैबिनेट है वह इस्तीफा दे देती है, सिर्फ राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री के अलावा। यहां हमें और आपको यह याद रखना जरूरी है कि Sri Lanka में सत्ता एक ही परिवार के पास है, ऐसा परिवार जिसका इतिहास बहुत क्रूर रहा है, खून से लथपथ इतिहास रहा है Sri Lanka में सत्ताधीन लोगों के पास। और जिस तरह से उन्होंने अपने मुल्क को रसातल में डुबोया, जब गहरे संकट में फंस रहा था तब भी उसे बचाने के लिए कुछ नहीं किया। इन तमाम मुद्दों पर हम बात करेंगे प्रबीर पुरकायस्थ से। प्रबीर, जिस तरह से Pakistan में बहुत तेजी से घटनाक्रम बदला, हमें दिखाई दिया कि Pakistan के जो इमरान खान हैं वह गए, पुतिन से भी मुलाकात हुई, उसके बाद से वह लगातार एक तरह की बात कह रहे हैं कि America का दबाव बढ़ रहा था। आज जब हम आपसे बात कर रहे हैं तब सुप्रीम कोर्ट में, Pakistan के सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही है, फैसला किसी समय भी आ सकता है। मैं फैसले के से ज्यादा आपसे यह जानना चाहूंगी कि इसकी पृष्ठभूमि क्या है, इसमें America का योगदान क्या है, भारत पुतिन से मुलाकात का योगदान क्या है, कैसे Pakistan में जो उथल-पुथल का ये दोबारा दौर शुरू हुआ, क्योंकि बहुत अचानक शुरू हुआ ये, इसके पीछे क्या ताकतें हैं, क्या कहानी है?
देखिए, एक तो अंदरूनी बातें भी है, सिर्फ एक्सटर्नल बात नहीं है। Pakistan में हमेशा बहुत पहले से हम जानते हैं जो मिलिट्री है वो उसकी राजनीतिक क्या कहेंगे
कमान, लगाम को पकड़े रहती है,
कमांड, लगाम उनके हाथ में होती है।
हम्म।
और अगर वहाँ लगता है कि सिविलियन एडमिनिस्ट्रेशन, प्राइम मिनिस्टर हो, जो भी आपके दूसरे लोग हों, वो अगर मिलिट्री के अंदर दखल अंदाज करते हैं तो मिलिट्री उसको बर्दाश्त नहीं करता है। ये तो कोई ज़्यादा पावरफुल अगर हो जाता है तो भी मिलिट्री को लगता है कि हमारी जो बागडोर देश की हमारे हाथ में है वो असलियत जो है चली जाएगी और पॉलिटिकल पावर उधर शिफ्ट कर जाएगी। तो एक तनाव Pakistan में लगातार रहा है, तो ये नई बात नहीं है। Pakistan की मिलिट्री पहले भी कू करके हटाया है और पीछे से और तरीके से प्राइम मिनिस्टर बदला है। इमरान खान को भी उसी तरह उन्होंने लेके आए थे।
लेके आए थे।
तो इसीलिए पाकिस्तान मिलिट्री असली पावर है, ये लोगों का अंदेशा है कि पहले से कि ये हकीकत है। इमरान खान की दो चीज़ हुई, एक तो है वो एक पावर सेंटर बने और वो मिलिट्री के अंदर भी कुछ चीज़ें वो करना चाहते हैं, प्रमोशन किसको मिले इसके बारे में तनाव उनकी मिलिट्री कमांडर्स के साथ था और ख़ास तौर से बाजवा साहब के साथ वो था। तो एक तनाव, अंदरूनी तनाव भी दोनों के बीच में रहा है, टेंशन रहा है। और दूसरी तरफ जो इमरान खान की चेंजेस हुई है, और ये आज से नहीं, Pakistan की राजनीतिक ये एक रुझान रहा है कि हम सिर्फ अमेरिका के साथ चल चल रहे थे, वो हमारे लिए माफिक नहीं बैठ रहा है आज, आज की तारीख पे, क्योंकि अमेरिका हमारे साथ, हम उसके साथ देते हैं पर कभी भी हमको कोस सकते हैं, हमको कोसते हैं, धमकाते हैं, और अफगानिस्तान में जो भी होता है हमसे बिना पूछे करते हैं, पर भुगत हमको पड़ता है। तो ये सब जो तनाव उसके था, उसीलिए वो एक अन, अन, क्या कहते हैं इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी चुनने के रास्ते पे चल रहे थे, जिसमें मेरे ख्याल से एक वक्त वहाँ की मिलिट्री की भी सहमति थी कि अफगानिस्तान में उनका राजनीति जो है, फॉरेन पॉलिसी जो है अमेरिका परस्त सिर्फ ना हो। चीन के साथ वो संबंध बना रहे थे, रास्ता जो कॉरिडोर की बात है, इकोनॉमिक कॉरिडोर, उसकी बात हो रही थी। वो ये एक इंडिपेंडेंट जो पॉलिसी अपनाना चाहते थे, वो इमरान खान के प्रॉब्लम है ये है कि वो कोर कमांडर्स और उनकी जनरल्स को कितना पसंद आ रहा था नहीं, ये उन्होंने लगता है कि वो संबंध उनकी सही नहीं रहा। उन्होंने साफ कहा है इस बार कि यूक्रेन खेल में था, क्योंकि हमने इंडिया की पॉलिसी पॉलिसी यूक्रेन पे हमने दाद दिया, हमने यूक्रेन के बारे में बातचीत किया रशिया से, रूस के साथ हमारा संबंध हम ठीक रखना चाहते थे, हम अमेरिका परस्त नहीं बनना चाहते हैं, हमारी Pakistan की अंतर्राष्ट्रीय स्टैंड जो है हमारे देश के हित में होना चाहिए।
हम्म।
ये अमेरिका को बर्दाश्त नहीं हुआ, वो तो अब साफ है, क्योंकि
जी। जैसा कि जाहिर भी हुआ था, जिस तरह से जो अमेरिका में Pakistan के एम्बेसडर हैं, उनका जो पूरा का पूरा वार्तालाप वहां पर अमेरिकी विदेश मंत्रालय से हुआ और उसके बाद जो उन्होंने पत्र लिखा, उससे भी बहुत जाहिर है कि एक दबाव था जो बहुत मतलब वो पब्लिक डोमेन में भी वो पत्र आया जो उन्होंने Pakistan सरकार को लिखा,
हाँ, Pakistan को सरकार को जो लिखा वो एम्बेसडर, उनके एम्बेसडर ने लिखा है ये कह के कि स्टेट डिपार्टमेंट का असिस्टेंट सेक्रेटरी डेविड लू हमको ये बता रहे हैं कि आपके लिए अच्छा नहीं होगा, हम नाराज़, अच्छे अच्छा नहीं है कि आप यूक्रेन में हमारे साथ नहीं देते हो।
हम नाराज हैं इससे।
और इमरान खान ने इसके बारे में कहा कि ऐसा पत्र क्या रूस को लिखा है, एम्बेसडर्स है उन वहाँ पर वेस्टर्न एम्बेसडर्स, उन्होंने भी पब्लिक पत्र लिखा था इमरान खान को कि आप यूक्रेन पे अपना रवैया बदलिए। तभी वो इमरान खान ने कहा था कि हिंदुस्तान को क्यों नहीं लिखा आपने, वहाँ तो पत्र नहीं लिख रहे हैं। तो ये तो एक पोजीशन था कि इमरान खान का जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जो पोजीशनिंग था, चाहे वो अफगानिस्तान चाहे वो रूस पे हो, वो अमेरिका को पसंद नहीं आ रहा था। और बाजवा साहब ने इस्लाम इस्लामाबाद डायलॉग्स में भी साफ कर दिया कि यूक्रेन के इशू पे वो अमेरिका के साथ है और अमेरिका को जो अमेरिका परस्त पॉलिसी जो है, लगता है वहाँ की मिलिट्री अभी भी चाहता है। तो ये जो पोजीशनिंग है इसमें भी एक तनाव है, पर इसको सिर्फ अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे न देखें, इनका अंदरूनी टेंशन्स है और उसकी बाहर की चीज भी है।
हाँ, क्योंकि समर्थन समर्थन तो संसद में वापस हुआ और बाद में
ये जो संसद की अगर राजनीति देखें तो जो ताकत पहले मिलिट्री ने उनका मुखालफत किया था, जिसके वजह से इमरान खान उभरे, अब उन्हीं ताकतों का वो समर्थन दे रहे हैं इमरान खान को गिराने के लिए।
और
और इनकी अपने पार्टी के उससे भी लोग ऑपोजिशन के साथ नो कॉन्फिडेंस मोशन में शामिल हुए थे, दूसरे पार्टियों के साथ मिलके इमरान खान को गिराने के लिए। और इन्होंने जो पैंतरा किया संसद में, उसमें प्रश्न चिन्ह यही है कि जब माइनॉरिटी अब बन जाते हो, क्या आपका हक बनता है रिजॉल्व करने का।
डिसॉल्व करने का। हम्म।
पर सवाल यह भी है कि कभी भी कोई भी प्राइम मिनिस्टर अगर कहता है कि मैं अब पीपल को फेस करने के लिए तैयार हूँ, डिसॉल्व करके इलेक्शन किया जाए, ऑपोजिशन पार्टीज के लिए कहना कि हम इलेक्शन नहीं चाहते, हम तो और एक सरकार चाहते हैं जहाँ पर इमरान नहीं होगा, हमारे लोग होंगे। तो ये भी एक सवाल होता है, क्योंकि दल बदलुओं का एक हिसाब से तो दल बदल लोगों ने किया है, दल बदलुओं के, के लिए सरकार गिरा, तो एक पब्लिक जो एक क्रेडिबिलिटी है किसके साथ है, इमरान के इस तरह से कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल ढांचा को बिगाड़ने का, ये तो कॉन्स्टिट्यूशनल जो मॉरल मोरालिटी होता है, अब दल बदलू न बने, सरकार न गिराए, उसका एक सवाल है।
जी।
तो मैं समझता हूँ इमरान इस हिसाब से पब्लिक पॉस्चर जो इसका रहा है उसको एक समर्थन मिलेगा, क्योंकि इस तरह की अस्थिरता लोगों का दल बदलने के लिए, ये साथी दल उधर जाने के लिए पलटी खाए, इन इसको भी लोग इतना बर्दाश्त नहीं करेंगे। अब सवाल है कि जनता कहाँ जाएगी, वो तो बात की बात है।
हम्म।
इस वक्त बागडोर तो सुप्रीम कोर्ट के हाथ में है कि इमरान खान का और प्रेसिडेंट का और जो deputy speaker of the National Assembly था उनका जो डिसीशंस है सही हुआ नहीं हुआ, कॉन्स्टिट्यूशनल है या नहीं है, इस वक्त कोर्ट के हाथ में पूरी पावर्स है, वो क्या करेंगे दिखाना पड़ा देखना पड़ेगा।
जी।
पर इसमें कोई दो राय नहीं है, इमरान खान की इस दांव को मिलिट्री न तो जो दूसरे विरोधी दल है इनको एंटिसिपेट किया था, भाप ही नहीं पाए दांव चल देंगे।
वो भाप ही नहीं पाए कि इमरान खान ये दांव चल देंगे।
तो एक यथास्थिति, एक अनस्टेबल इक्विलिब्रियम में इस वक्त Pakistan पहुंचा, कहाँ जाएगा बताना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि क्रेडिबिलिटी कॉन्स्टिट्यूशनल ऑर्डर के भी गई है और पॉलिटिकल पार्टीज के भी गई है।
जी।
इमरान खान का कितना गया है नहीं गया है वो देखना पड़ेगा, क्योंकि अभी मुझे तो लगता है कि Pakistan में एक सिंपैथी उनके लिए शायद होगा, क्योंकि देश में कोई कहे कि मैं America का खिलाफ बोल रहा हूँ, हमेशा उनको लगता है कि देखो सीना तान के एक पाकिस्तानी है, हिंदुस्तानी है, अपना देश का है, America जैसे बड़ा देश को चुनौती दे रहा है, ये एक लगता है कि कुछ हेलो सिर के चारों ओर हो जाता है।
और खास तौर से अफगानिस्तान के बाद, अफगानिस्तान का जो घटनाक्रम रहा आ, उसके बाद
अफगानिस्तान उस पर America जिस तरह से Pakistan को भी करीब करीब
फंसा के ही भाग गया वो तो।
फंसा के भगा, क्योंकि जो रिफ्यूजीज आएंगे वो तो बहुत बड़े पैमाने पे Pakistan और ईरान में जाएंगे, सबसे ज़्यादा तो Pakistan में आएंगे, क्योंकि वो जो अफगान इधर भी है बॉर्डर के, उधर भी बॉर्डर के अफगान अफगान पश्तून स्पीकिंग पीपल है, तो ये जो है जो उनकी रिश्ता है ये तो बहुत गहरा रिश्ता है।
हम्म। जी। जी जी। तो ऐसा ज़रूर ये लग रहा है कम से कम अभी के हिसाब से कि America अपनी पावर, अपनी सत्ता खोने के लिए तैयार नहीं है, और जिस तरह से उसने घटनाक्रम, क्योंकि उसकी भूमिका बहुत साफ, मतलब तो ऐसा भी नहीं कि छुपे हुए कार्ड्स हैं, अब तो खुल के ही आ गए, और पाकिस्तानी सेना अध्यक्ष का इस तरह से सीधे सीधे बोलना, तो निश्चित तौर पे Pakistan और पूरी की पूरी जो ये आसपास के इलाके हैं, यहाँ पर America अपना दबाव बनाए रखना चाहता है। इसकी एक लेटेस्ट जो बानगी है, एग्जाम्पल है, वो Pakistan में दिखाई दे रहा है हमको।
और इसका न बना पाना भी शायद Pakistan पे दिखाई पड़ेगा, क्योंकि रूस, चीन, Pakistan एक तरफ से बातचीत करेंगे और कुछ निष्कर्ष पे पहुंचेंगे, ख़ासतौर से अफगानिस्तान पे एक बहुत बड़ा ये चेंज है। और उसके साथ साथ हिंदुस्तान और रूस के भी संबंध अच्छे हैं इस वक्त, वो भी America के साथ नहीं दे रहा है यूक्रेन वाले इशू पे। Pakistan और हिंदुस्तान पहली बार एक अंतर्राष्ट्रीय इशू पे लग रहा है एक ही तरफ है, साथ साथ खड़े हैं, तो बहुत बड़े चेंजेस होने की भी संभावना है, बशर्ते Pakistan में क्या होता है इसके ऊपर देखने की बात है।
साथ साथ खड़े हैं, इस पर निर्भर करता है। जी।
अभी क्या सुप्रीम कोर्ट बताते हैं वो सिर्फ Pakistan के लिए नहीं, पूरे इलाके लिए इसका एक बहुत बड़ा अहमियत रहेगा।
जी।
तो वो देखने की अब इंतज़ार है कि क्या आता है।
जी। अब आपका ध्यान मैं दिलाना चाहूंगी श्रीलंका की तरफ। श्रीलंका में जिस तरह से लोग परेशान हैं, तबाही के कगार पे पूरा का पूरा देश खड़ा हुआ है, वहाँ का जो सकल घरेलू उत्पाद है, जीडीपी है, वह म, म, बहुत नीचे चला गया, कॉन्ट्रैक्ट किया। साथ ही साथ हमने देखा कि ना पीने के लिए पानी है, ना ईंधन है, खाने की तबाही है। एक बहुत बड़े मानवीय संकट में से घिरा हुआ है श्रीलंका इस समय। और इसके पीछे बहुत बड़े पैमाने पे वहाँ की सरकार की जो नीतियां रही हैं, जिस तरह से उसने फर्टिलाइजर पर एक दांव खेला, अचानक ही ऑर्गेनिक करने की बात कही, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का पूरा का बैलेंस भीषण रूप से जो लोन लिया हुआ था उसका जो पूरा चक्रव्यूह है, ये सारी जो चीजें रही उनको देखते हुए आज आपको क्या लगता है श्रीलंका कहाँ खड़ा है? और श्रीलंका और भारत के बीच के जो रिश्ते हैं वह भी बहुत सघन रहे हैं, लोग मदद के लिए भारत की तरफ भी देख रहे हैं।
देखिए, पहली बात तो तीन मोटे मोटे मुद्दों मुद्दे हमें समझने की ज़रूरत है। एक तो है श्रीलंका छोटा देश है, अगर उनकी जीडीपी देखे, पॉपुलेशन देखे, छोटा देश है, बहुत बड़ा देश नहीं है। इस इसके साथ साथ वहाँ पर एक लंबे अरसे तक सिविल वॉर चला, जिसमें गोटाबया फैमिली जो है, पहले राजपक्षे ब्रदर्स जो इस वक्त सत्ता में है, तो चार भाई कैबिनेट में है।
सत्ता में। हम्म।
तो राजा ये जो है मिलिट्री लीडर भी रहे, पुलिस की लीडर भी रहे, सरकार के लीडर भी रहे, सब जो है भाई रहे,
और बहुत बर्बर दमन भी इन्होंने किया श्रीलंका में तमिलों के खिलाफ।
किया श्रीलंका में। तो ये जो गुट जीत जीत के आया है, तो इनका एक समझ था कि हम तो एकदम सब कुछ समझते हैं, हम जो चाहेंगे वही होगा और और कोई शक्ति देश पे है नहीं। तो एक तो ये इसका एक अथॉरिटेरियन स्ट्रीक जिसे आप कह कह सकते हैं वो है, और वो एंटी तमिल भी रहा है, एंटी मुस्लिम भी रहा है। तो वो एक क्या कहते हैं, श्रीला सिंहला अथॉरिटेरियन स्ट्रीक का उसका एक एक्सप्रेशन गोटाबाया ब्रदर्स हैं। ख़ास तौर से अब तो फैमिली पूरी सरकार को अब कब्जा कर लिया है। दूसरी बात की इसके साथ साथ उनका एक कि न्यू लिबरल पॉलिसी पे बहुत विश्वास था। उनका था कि टैक्स घटा देंगे, इन्वेस्टमेंट बुलाएंगे, देश जो है खिल उठेगा, चमक जाएगा।
चमक जाएगा,
तो IMF वगैरह जो लोग कहते हैं, जो खुद अपने देश में नहीं करते हैं, वो उन्होंने सोचा कि श्रीलंका में यही शायद सही पॉलिसी है। तो एक दूसरी चीज़ थे, मैं उस पर आऊँगा क्या उसमें हुआ। और तीसरी चीज़ ये है कि जब बैलेंस ऑफ पेमेंट बिगड़ा तब उन्होंने जो कदम उठाने चाहिए नहीं लिया। तो आज के अगर हालात देखें तो ये है, स्कूल्स नहीं चल रहे हैं, बसें नहीं चल पा रहे हैं, बिजली की 12 घंटा 14 घंटा का घर में कटौती है, खाने के लिए सामग्री मार्केट में नहीं है, रोज़गार नहीं है कि अगर बिजली नहीं है तो फैक्ट्री से लेकर बहुत सारी चीज़ ठप है तो वो नहीं चल पाता है।
भीषण महंगाई।
अस्पताल जो है उसमें बिजली नहीं है, दवाई नहीं है, तो उस पर ऑपरेशन कैसे करें? तो 12-12 14 घंटे की जब बिजली कटौती होती है, देश की क्या हालत होता है। उसके साथ साथ आप जो कह रहे हैं ना रोज़गार है ना खाने की सामग्री है। तो ये एक भीषण स्थिति जो पैदा हुआ है, सरकार की सिर्फ असफलता नहीं, पूरा निकम्मापन दिखाई पड़ता है, क्योंकि छः महीना पहले से ये होने वाला है। अगर आप सिर्फ आंकड़े देखें साफ था, पर इनको लगा कि ये कुछ नहीं है, हम तो संभाल लेंगे। तो पता नहीं उनको लोग सही बताते नहीं बताते या सुनते नहीं है, सुन के भी उनको लगता है कोई फ़र्क नहीं पड़ता, गरीब कुछ जाएगा तो हमें क्या फ़र्क पड़ता। पता नहीं किस रवैये से चल रहे हैं। जो आंकड़े सामने है वो तो सबको सबके सामने था, तो इसमें क्यों कोई कदम नहीं उठाया पहले से, समझ में नहीं आ रहा है। अब सब ठप होने के बाद अब ऋण ले रहे हो हिंदुस्तान से, चीन से, बड़े बड़े रकम ले रहे हो, क्योंकि देश अगर इस कगार में पहुंच जाता है उसको पुनर् पुनर्जीवित करना इकोनॉमी को आसान काम नहीं है, और वही अब दिख रहा है। तो इतना इतना दूर तक आने क्यों दिया, ये सवाल है। आपने पूछा कि आपने कहा कि फर्टिलाइज़र की दाम, टैक्सेस की, तो इस वक्त तो जीडीपी कंट्रैक्शन जो है वो तो छोटा दिखता है, पर उसकी आर्थिक सरकार की जो आर्थिक बेस है, जो इन आपका टैक्स के ज़रिए आता है, वो बहुत कम हो जाता है, तब आप बहुत सारी चीज़ कर नहीं पाओगे। तो दो क्राइसिस है, सरकार की आमदनी खुद की, उसके पास पैसे नहीं है।
कि उसके पास पैसा नहीं।
दूसरी बात है आपका फॉरेन एक्सचेंज, जिससे आप बाहर की चीज़ें खरीद सकते हो कि श्रीलंका का इकोनॉमी पूरा ईंधन बाहर से आता है, पूरा खाने के बहुत सारे चीज़ बाहर से आता है।
जी।
तो दोनों चीज़ आपके पास अगर नहीं, पैसा इंपोर्ट करने के लिए फॉरेन एक्सचेंज नहीं है, देश चलाने के लिए आपके पास पैसे नहीं है सरकार के पास, दोनों चीज़ बराबर हुई है। और इसके साथ साथ अब बड़े लोन्स की रकम आपके इन खड़ा हुआ है।
सिर पे चढ़े हुए हैं आपके।
तो ये जो हुआ है, इस हुआ क्यों हुआ? इसलिए कि पैंडेमिक जब हुआ तो उसको हैंडल नहीं कर पाए, क्योंकि बहुत सारे लोग आपका वेस्ट एशिया से उनकी आमदनी से आपका एक बहुत बड़ा इनकम चलता था।
बड़ा बड़े पैमाने पे जो पर्यटन है, टूरिज्म एक बहुत बड़ा रेवेन्यू भी था।
दूसरी चीज़ है टूरिज्म। दो चीज़ है, एक तो टूरिज्म, पर्यटन, बाहर से लोग आते थे, खर्चा करते थे, तो एक टूरिज्म एक बहुत बड़ा इंपोर्ट एक्सपोर्ट सर्विसेज कह सकते हैं आप उसको, उससे आप आमदनी करते थे, और फॉरेन एक्सचेंज मिलता था, और फॉरेन एक्सचेंज मिलता था आपके लोग बाहर वेस्ट एशिया में है और भी जगहों पे, ख़ासतौर से वेस्ट एशिया में है, उनकी इनकम आती थी।
आमदनी मिलती थी आपको,
तो ये दोनों तरफ से बहुत बड़ा मार पड़ा था कोविड में। वेस्ट एशिया से लोग काफ़ी वापस आए और उनकी फॉरेन एक्सचेंज इनकम टूरिज्म से ख़त्म हो गया। तो ये जो दो चीज़ें हुई है पैंडेमिक में, इसके वजह से इनका फॉरेन एक्सचेंज फ्लो जो घट गया है, तब उनको ऋण लेना, कटौती करना ये हो सकता था। उन्होंने सबसे आसान कटौती किया फर्टिलाइज़र का दा जो है, कहा कि फर्टिलाइज़र इंपोर्ट नहीं करेंगे, हमने जो है सिर्फ ऑर्गेनिक फार्मिंग करेंगे।
ऑर्गेनिक फार्मिंग करेंगे,
उससे आपकी जो उपज है एग्रीकल्चर से वो करीब 40-45 परसेंट वो गिरी है।
वो गिर गई, गिरी।
तो इसका मतलब आपको खाने के लिए आप फर्टिलाइज़र नहीं इंपोर्ट कर रहे हो, खाने के लिए आप वीट, राइस ये अब इंपोर्ट कर रहे हो,
अनाज इंपोर्ट करना पड़ रहा है, पहले आप फर्टिलाइजर इंपोर्ट कर रहे थे।
फर्टिलाइज़र इंपोर्ट करते हो। तो ये अकल थोड़ा कम है कि फर्टिलाइज़र से उपज बढ़ती है, उसके वजह से हमें कम इंपोर्ट करना पड़ता। अब जो है आपको जो अनाज इंपोर्ट करना पड़ेगा उसका दाम फर्टिलाइज़र से कई गुना ज़्यादा है। तो ये बेवकूफ़ी वाली जो कदम है, टैक्स रिलीफ देना, टैक्स रिलीफ अमीरों को देना, और दूसरी बात है अब इंपोर्ट घटाने के लिए सबसे सेंसिटिव सेक्टर जो आपका फूड ग्रेन्स पैदा करता है, फर्टिलाइजर्स, उस पर आपने ये बेवकूफ़ी वाली कदम उठाई। तो ये जो है दिखाता दर्शाता है कि वो कहते ना, कहावत है ना, अकल बड़ी या भैंस, तो वो तो लगता है इनकी सरकार ने की है। अब क्या संभाल पाएंगे, क्या फिर कुछ बुद्धि आएगी, क्या विदेशी लोगों को बुला के कहेंगे आप बताओ क्या करना है, तो IMF को बुलाएंगे तो हालत और भी ख़राब होने वाला है। तो ये देखने की बात है।
जी।
दुख की बात है कि पड़ोसी देश हिंदुस्तान है, चीन है, यही दो जो है देश इस वक्त श्रीलंका को मदद करने के लिए आया है। और जो IMF वगैरह है वो कहते हैं लोन की माफ़ी कर सकते हैं, पर कर्जा बढ़ जाएगा इससे। तो ये जो चीज़ें हैं, और IMF अगर उनको बताएगा क्या करना है तो श्रीलंका का भविष्य थोड़ा अंधेरे और संकट में है।
हम्म, और संकट वाला हो जाएगा।
मत भूलिएगा श्रीलंका का पर कैपिटा इनकम हिंदुस्तान से ज़्यादा था इस क्राइसिस के पहले, अब कहाँ पहुँचेंगे देखने की बात है।
जी, तो निश्चित तौर पे विकास की जो पूरी IMF वाली सड़क है वह किस तरह से छोटे देशों को संकट में डालती है, इसका भी एक एग्जाम्पल, इसका भी एक उदाहरण श्रीलंका हमारे सामने और दुनिया के सामने रख रहा है। इस पर हम निश्चित तौर पर नज़र बनाए रखेंगे, क्योंकि हमारे दोनों ही पड़ोसी देश दूसरे ढंग के एक संकट के दौर से गुजर रहे हैं।
श्रीलंका में एक और भी चीज़ ख्याल रखना पड़ेगा, अथॉरिटेरियन अथॉरिटेरियन माइंडसेट लेके अब जब सरकार चलाते तब क्या होता है।
जी जी।
एक बात बहुत खुलकर साफ है कि अमेरिका अपना वरदहस्त, अपना कंट्रोल छोड़ना नहीं चाहता तमाम देशों से। वहीं दूसरी तरफ Sri Lanka से भी संदेश बहुत साफ है कि जिस तरह की तानाशाही, जिस तरह का मेजोरिटेरियनिज्म, जिस तरह से अल्पसंख्यकों के खिलाफ जंग छेड़ने वाले लोग सत्ता में थे, उन्हें देश से कोई प्रेम नहीं था। उन्होंने अपने देश को, देशवासियों को गहरे संकट में जाने दिया। जिस तरह से वहां बच्चे दूध के लिए, पानी के लिए, खाने के लिए तरस रहे हैं, उससे बहुत साफ है कि यह संकट इन सत्ताधारियों का बनाया हुआ है और इसमें IMF का जो रोल है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का जो रोल है, वह हमें भूलना नहीं चाहिए। हमारी और आपकी यही मंशा रहेगी कि इन दोनों मुल्कों में अमन शांति रहे, क्योंकि पड़ोसी घर जब सुकून से रहेंगे तभी हम और आप चैन की नींद सो सकते हैं। शुक्रिया।